नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आभा और SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान की ताजा खबरें फटाफट अंदाज में। जयपुर में शासन सचिवालय के एक सेक्शन अधिकारी के साथ हुई मारपीट के मामले में प्रशासन ने बीच का रास्ता निकाल लिया है। अधिकारी कर्मचारी संघ की मांग के बाद पुलिस प्रशासन ने दो पुलिसकर्मियों हेड कांस्टेबल छितरमल और वजीर को सस्पेंड कर और सात पुलिसकर्मियों को लाइन हाजिर कर दिया है। उसके बाद अब मामला शांत हो गया है। जयपुर पुलिस कमिश्नर आनंद श्रीवास्तव ने बताया कि मामले का शांतिपूर्ण ढंग से समाधान हो गया है। राजस्थान में सर्दी यू टर्न ले चुकी है। रविवार रात शीतलहर से एक ही रात में अचानक ठंड बढ़ गई और कई जगह रात का पारा चार से नौ डिग्री सेल्सियस तक लुढ़क गया। बाड़मेर में तो 20 साल का रिकॉर्ड टूट गया। यहाँ 24 घंटे में पारा 6.4 डिग्री सेल्सियस लुढ़क कर 12.5 डिग्री सेल्सियस से सीधे 6.1 डिग्री सेल्सियस पर आ गया। वहीं माउंट आबू में पारा 2 डिग्री गिरकर एक बार फिर माइनस दो डिग्री तक पहुंच गया है। सबसे ज्यादा गिरावट सीकर, चूरू और भीलवाड़ा में हुई। सीकर में 24 घंटे में सर्वाधिक 8.5 डिग्री सेल्सियस तक गिरावट आई। राजस्थान की अशोक गहलोत सरकार अपने दो साल के कार्यकाल में टॉप टू बॉटम अधिकारियों के कई बार तबादले कर चुकी है, फिर भी कांग्रेस कार्यकर्ता और नेता अधिकारियों से संतुष्ट नहीं हो पा रहे हैं। ऐसे में अब गहलोत सरकार के सामने बड़ी समस्या खड़ी हो गई है कि वो ब्यूरोक्रेसी को बार बार बदलकर उनकी नाराजगी मोल ले या फिर कार्यकर्ताओं की शिकायतों को अनसुना करे। सरकार अगर बार बार तबादले करती है तो प्रशासन में नाराजगी बढ़ती है और न करे तो पार्टी कार्यकर्ता संतुष्ट नहीं होते। गहलोत सरकार अब इस दुविधा में है कि वो इस समस्या का समाधान कैसे निकालें। आरएएस 2018 परीक्षा परिणाम रद्द करने के फैसले के खिलाफ राजस्थान लोक सेवा आयोग हाईकोर्ट की खंडपीठ में याचिका दायर करेगा। फुल कमीशन की बैठक में यह फैसला हुआ। इसके अलावा पदों के न्यूनतम अर्हता अंक तय करने और दो गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार में बुलाने के आदेशों की समीक्षा भी की गई। अब जनवरी में हाईकोर्ट खुलने के बाद फैसला होगा। आरएएस 2018 की मुख्य परीक्षा में दो गुना अभ्यर्थियों को उत्तीर्ण करने से जुड़ी कविता गोदारा की याचिका पर हाईकोर्ट ने पदों के न्यूनतम अर्हता अंक तय करने और दो गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार में बुलाने के आदेश दिए थे। साथ ही पूर्व में घोषित मुख्य परीक्षा परिणाम को रद्द किया था। उदयपुर के पारस चौराहा स्थित विशाल मेगा मार्ट में सोमवार सुबह 11 लाख रुपए तिजोरी से गायब मिले। सुबह तिजोरी खोलने के बाद इसका पता चला। हालांकि मामले को लेकर विशाल मेगा मार्ट प्रबंधन मीडिया के सामने साफ इनकार करता रहा। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगाल इसमें से हकीकत निकालने की तैयारी में पुलिस लग गई है। जानकारी के अनुसार रविवार रात को तिजोरी से ये राशि उठाई गई। इसके बाद फिर से तिजोरी बंद कर दी गई। सुबह जब काम करने वाला स्टाफ पहुंचा तो पता चला कि तिजोरी में से 11 लाख की नकदी गायब है। ये नकदी अकाउंट सेक्शन में रखी गई थी। इसके बाद स्टाफ ने इसकी जानकारी स्थानीय प्रबंधक को दी।
कोरोना वायरस के बदले रूप को लेकर बड़ी चिंता के बीच राजस्थान में ब्रिटेन से आए सत्रह लोगों को चिकित्सा विभाग सोमवार तक भी ट्रेस नहीं कर पाया। इन्हें ढूँढने के लिए विभाग ने सभी जिलों को अलर्ट जारी किया है और पुलिस को सूची सौंपी है। जिलों के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारियों को मामले की निगरानी करने के लिए कहा है। विभाग ने चेताया है कि जो भी व्यक्ति आगे बढ़कर सहयोग नहीं करेगा, उस पर महामारी एक्ट में मामला दर्ज कराया जाएगा। जिन लोगों के पास राजस्थान हाउसिंग बोर्ड के आवास हैं और उन्होंने अब तक अपने मकान की बकाया किश्तें या फिर पैसा जमा नहीं करवाया है तो उनके लिए राहत की खबर है। सरकार ने बोर्ड से आवंटित आवासों की बकाया राशि जमा करवाने वालों को ब्याज पेनल्टी में छूट दी थी, जिसे बढ़ा दिया गया है। नगरीय विकास विभाग की ओर से आदेश जारी कर इस छूट की अवधि को 31 मार्च 2021 तक बढ़ा दिया गया है। राजस्थान प्रदेश युवा कांग्रेस के तीन दिवसीय आवासीय प्रशिक्षण शिविर के दूसरे दिन सोमवार को कई महत्वपूर्ण सत्र हुए। दिन की शुरुआत कांग्रेस के स्थापना दिवस मनाने के साथ हुई, जिसमें प्रदेश प्रभारी डॉक्टर पलक वर्मा ने ध्वजारोहण किया। इस दौरान एआईसीसी प्रशिक्षण प्रभारी सचिन राव, युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव सीताराम लांबा, युवा कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष और विधायक गणेश घोगरा, प्रदेश सह प्रभारी मंजू तोंगड़, मिथेंद्र सिंह मौजूद रहे। बाना क्षेत्र में पुलिया बनाने की मांग को लेकर चैथ्या और मायथा के लोगों ने परवन नदी पर बनाए अडानी पावर प्लांट के एनीकट से हो रही परेशानी को लेकर धरना शुरू कर दिया है। चैथ्या और मायथा गाँव के बीच परवन नदी पर अडानी फाउंडेशन कंपनी की ओर से बनाए गए एनीकट के बाद आवाजाही में ग्रामीणों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। पूर्व मंत्री व भाजपा विधायक प्रताप सिंह सिंघवी ने एक बार फिर सांसद हनुमान बेनीवाल को सांसद पद से इस्तीफा देकर अकेले दम पर दोबारा लोकसभा चुनाव लड़ने की चुनौती दे डाली है। सिंघवी ने आज एक ट्वीट करते हुए सांसद बेनीवाल को ये चुनौती दे डाली। सिंघवी ने अपने ट्वीट में लिखा, हनुमान बेनीवाल भाजपा के समर्थन के कारण चुनाव जीतकर सांसद बने थे। यदि उनके खुद पर हिम्मत और विश्वास है तो उन्हें पद से इस्तीफा दे देना चाहिए और नागौर से आरएलपी उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ना चाहिए। जयपुर में जेडीए प्रवर्तन दस्ते ने जोन 10 में सुमेल रोड पर सरकारी भूमि एवं जयसिंहपुरा रोड जैन मंदिर के पास जाटों की ढाणी में करीब एक बीघा भूमि पर अवैध कॉलोनी बसाने के प्रयास को विफल कर दिया। साथ ही टोंक रोड जवाहर सर्किल के पास छत्रसाल नगर में सड़क सीमा में आ रहे अतिक्रमण को हटाया। मुख्य नियंत्रक प्रवर्तन रघुवीर सैनी ने बताया कि सुमेल रोड पर जेडीए स्वामित्व की करीब एक बीघा सरकारी भूमि पर अतिक्रमण कर अवैध कॉलोनी बसाई जा रही थी। इस पर प्रवर्तन दस्ते ने मौके पर ग्रेवल सड़क, पत्थरगड़ी व अन्य अवैध निर्माण को जेसीबी मशीन व मजदूरों की सहायता से ध्वस्त किया। उदयपुर में ईएसआईसी में भर्ती होने वाले कोरोना रोगियों की संख्या इस एक माह में दोगुनी हो चुकी है, जहां वर्ष के अंतिम महीने दिसंबर की शुरुआत में ईएसआईसी में भर्ती होने वाले रोगियों की संख्या सत्तावन थी, वहां अब ये संख्या बढ़कर 119 हो चुकी है। हालात ये है कि अब रोगियों की बढ़ती संख्या के कारण पलंग भी कम पड़ने लगे हैं।
अलवर में राजस्थान की सबसे बड़ी मोबाइल चोरी हुई है। अलवर बाईपास पर पौष इलाके में स्थित आशियाना आंगन प्लाजा के आईफोन स्टोर से सोमवार को सुबह करीब साढ़े चार बजे तीन बदमाश 48 आईफोन समेत 50 लाख रुपए के तिहत्तर फोन चुरा ले गए। चोर सभी मोबाइलों के खाली डिब्बे वहीं डाल गए। स्टोर के मालिक वरुण अग्रवाल ने बताया कि उनका स्टोर यहां पिछले पांच साल से है, कभी कोई वारदात नहीं हुई। इस कारण महंगे मोबाइल फोन भी स्टोर में छोड़ देते थे। इस कारण महंगे मोबाइल फोन भी स्टोर में छोड़ देते थे। पुलिस ने तीन टीमें बनाकर जांच शुरू कर दी है। पिछले 18 दिनों में शाहजहांपुर खेड़ा हरियाणा बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे किसानों की बीती सोमवार रात को सबसे कड़ी परीक्षा रही। यहां न्यूनतम तापमान एक डिग्री सेल्सियस पहुंचने के कारण रात को बर्फ जमी और किसान टेंट व तंबू के नीचे दुबके रहे। बाहर खड़े वाहनों पर सुबह नौ बजे के बाद भी बर्फ जमी रही। मंगलवार सुबह मौसम साफ था, अधिक कोहरा नहीं था और सुबह ही धूप निकल गई थी। इसके बावजूद वाहन टेंट सहित आसपास के खेतों में फसल पर पाला पड़ा। जाते साल में समूचा राजस्थान सर्दी की जकड़ में है। मंगलवार को अजमेर भी बर्फीली हवा, गलन और कड़ाके की ठंड से बुरी तरह कपकपा रहा है। लोगों को तेज धूप से ही कुछ राहत मिली है। न्यूनतम तापमान लुढ़कता हुआ पाँच डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। और सुबह कड़ाके की ठंड के चलते लोग घरों में कैद रहे। सैर करने वालों को छोड़कर सड़कों पर सन्नाटा सा पसरा रहा।
तो अपने आसपास की और भी नई ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।